तो स्वागत है आप लोग का एक और नए व्लॉग में। और इस व्लॉग में आप लोग सोच रहे होंगे कि इस व्लॉग की शुरुआत जो है वो ट्रेन से क्यों हो रही है। तो बेसिकली बारह तारीख को मैं और जो नितिन भाई के जीजा जी हैं जिनका नाम है नमित जी, वो निकल पड़े थे जम्मू के लिए। बेसिकली जम्मू में हमें शूट करना था Chenab Bridge और अंजी Bridge के पास का जो सेक्शन है वो। तो हम आपको आगे जो व्लॉग में क्या चल रहा है वो बताते रहेंगे। फ़िलहाल तो हम हल्द्वानी से जब निकले तो उसके बाद हम सीधे पहुँचे दिल्ली।
तो नई दिल्ली railway स्टेशन पर पहुंचते ही भीड़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है अचानक से। जैसा मैंने इमेजिन किया था कि जैसे ही हम आएंगे भगदड़ भगदड़ मस्ती रहेगी, लोग एकदम भाग रहे होंगे, वैसा ही वाला सीन हो रहा है। आपको मैं अपने पीछे दिखाता हूँ एक बार, ये देखो। अभी तो लोग मेरे को आज कम दिखाई दे रहे, सही बताऊँ अब जाड़े की वजह से या पता नहीं किसकी वजह से आज कम है भाई। अभी ऊपर जाके पता चल, अच्छा ऊपर जाके देखना आप लोग अभी कितने सारे लोग मिलने वाले हैं, देखना भगदड़ मची हुई है एकदम कतई हाहाकार। ये देखो कितने सारे लोग हैं भाई, कितने सारे। दिल्ली में जब भी आ, मैं आता हूँ मैंने विटनेस किया है, लोग दौड़ते रहते हैं, भागते रहते हैं एकदम। अभी आप लोगों को मेरी आवाज़ नहीं आ रही होगी हालांकि। दिल्ली में जैसा सब भाग रहे हैं कहीं ना कहीं, आप कहाँ भाग रहे हैं?
हम
दिल्ली में ही भाग रहे हैं। अच्छा ठीक है, बेस्ट है, बढ़िया। तो देखो भाग दौड़ भरी जिंदगी, थकना बना है। तो अभी हमें जम्मू तक जाना है और भैया गलत रास्ते आ रहे हैं, देखो उधर से आना चाहिए उन्हें, ऐसा कुछ सीन है। मैं अभी जब रुक जाऊंगा ना, अब मैं तब आपसे बात करूंगा, क्योंकि दिल्ली में इतनी ज़्यादा भगदड़ है, सही बताऊँ इतनी ज़्यादा क्राउड है, इतनी ज़्यादा भीड़ है कि अभी मैं बात नहीं कर सकता, क्योंकि आपको नॉइज़ आ रही होगी मेरे पीछे से। थोड़ा आगे पहुँचते हैं फिर बात करते हैं।
तो न्यू दिल्ली railway स्टेशन पहुंचने के बाद हमारा जो अगला टास्क था वो था पुरानी दिल्ली railway स्टेशन पहुंचना। तो मेट्रो से होते हुए हम पहुंच गए पुरानी दिल्ली railway station.
तो सीन क्या है कि ट्रेन अभी स्टार्ट नहीं हुई है, ट्रेन के अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी है, ए सी वगैरह अभी कुछ ऑन नहीं किया है। तो हमने सोचा कि तब तक दिल्ली में जो क्या बोलते हैं नेचुरल ए सी चल रहा है ना, समझ रहे हो आप लोग, तो उसी में बैठ जाया जाए, ऐसा कुछ सीन है।
तो अभी मैं और नमिता पहुंच चुके हैं ट्रेन के अंदर और ये ट्रेन जाने वाली है जम्मू तवी तक। और सही बताऊँ तो ट्रेन के अंदर अभी क्योंकि चली नहीं है तो ए सी मेरे ख्याल से अभी स्टार्ट नहीं किया गया है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है और कोई बात नहीं भैया। आ, तो ऐसा कुछ सीन है। एंड हमारी जो क्या बोलते हैं सीट्स है वो दोनों ऊपर वाली जो ट्रेन में ये साइड वाला होता है, एक ये वाली है और एक एग्जैक्ट इसके बगल वाली है।
और और क्या कहा जाए, ट्रेन में ऐसा कुछ खास रिकॉर्ड करने के लिए है नहीं। अभी सीधे जम्मू जब पहुंचते हैं अभी तभी मिलते हैं आप लोगों से। एंड ये ट्रेन हमें लगभग सुबह साढ़े सात बजे के अराउंड मॉर्निंग में जम्मू तवी railway स्टेशन पहुंचा देगी। फिर वहाँ से हमें सीधे जाना है अंजी ब्रिज के लिए। और let's see क्या होता है, आप लोगों से मिलते हैं सुबह। बाय। सुबह हो गई थी और हम पहुंच गए थे जम्मू तवी railway स्टेशन, जो कि हमारी थी डेस्टिनेशन।
तो अभी हम पहुंच चुके हैं जम्मू तवी railway स्टेशन के बाहर, और आप लोग सोच रहे हो कि तुम लोग दौड़ क्यों लगा रहे हो, तो एक्चुअल में सीन क्या है कि इधर हो रही है बारिश। जैसा कि वेदर का फोरकास्ट था कि यहाँ पे होगी बारिश, और पता नहीं यहाँ शूट कैसे होता है मुझे पता नहीं अभी कुछ। बारिश हो रही है। आप सभी को happy Makar Sankranti, happy Lohri. And हम अभी भाग ही रहे, रुको। तो जैसा कि वेदर फोरकास्ट था कि आज जम्मू में होगी बारिश, तो हो रही है जम्मू में देखो बारिश। आपको अंदाजा आ रहा नहीं आ रहा पता नहीं, पर पीछे हमारे गीली गीली सड़कें हैं और वेदर फोरकास्ट हमने पहले से ही देख लिया था कि बारिश होने वाली है। हालांकि मुझे यकीन नहीं था वेदर फोरकास्ट पे कि यहाँ पे बारिश होगी, पर क्योंकि मकर संक्रांति है, लोहड़ी है, तो ये वाले पर्व जो है कुछ जैसे शिवरात्रि हो गया, इस पर बारिश डेफिनेटली होती ही होती है, क्योंकि पावन पर्व है हमारे, तो इसमें बारिश भगवान करा ही देता है कैसे ना कैसे, समझ रहे हो आप लोग। तो अभी जम्मू पहुँच चुके हैं और और क्या बोलते हैं, अभी लिया जा रहा है सिम, क्योंकि क्योंकि जो हमारे उत्तराखंड के सिम है वो यहाँ पे काम नहीं करते, उसमें सिग्नल ज़ीरो हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ से जब आप जम्मू आते हैं तो आपको एक यात्री सिम लेना पड़ता है। और ऐसा कुछ सीन है, मिलते हैं आप लोगों से बाद में। अभी बारिश आ रही है भाई, मैं अभी व्लॉग नहीं कर सकता, चाय पीते हैं फिर मिलते हैं आप लोगों से।
तो चाय वगैरह पीते पीते मैंने देखा कि इंडिया का फ्लैग बहुत ही प्यारा लग रहा था लहराते हुए, तो मैंने कहा एक शॉट इसका भी ले लिया जाए।
तो अभी हम हैं जम्मू तवी railway स्टेशन के बाहर, और एक्चुअल में सीन क्या है कि हमें पहुंचना है अभी कटरा। तो सबसे पहला जो हमारा टास्क है वो हमें पहुंचना है कटरा, मैंने जैसे कि आपको बताया। उसके बाद हमें अंजी ब्रिज से पहले जो ब्रिज है वहाँ पे शूट करना है, अभी मुझे एग्जैक्ट आइडिया नहीं है। और उसके बाद चेनाब भी हमें जाना है। तो अभी सीन क्या है कि क्या बोलते हैं, जो बस है वो क्या बोलते हैं थोड़ा लेट में पहुंचाएगी, इसलिए हमें टैक्सी हायर करनी पड़ी है। और अभी मिलते हैं आप लोगों से बाद में, पहले सामान रखता हूँ मेरे को। नहीं सामान ये तो बैग आगे ही रखना है, बस ठीक है। हाँ चलें फिर। हाँ ये रही हमारी टैक्सी और हम चल पड़े हैं कटरा की तरफ। चलो जी, बस वेदर ठीक हो जाए।
तो जैसे ही हम टैक्सी में बैठ के कटरा के लिए निकले तो मुझे लगा था कि मौसम थोड़ा ठीक हो जाएगा, पर मौसम ठीक हो जाने के बजाय और ज़्यादा बारिश कंटिन्यू होने लग गई थी।
अभी हम पहुंच चुके हैं कटरा, और कटरा में हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश। आपको सर पे दिखाई दे रही होगी हमारी टोपी, क्योंकि अब ठंडा भी हो रहा है, बारिश हो रही है, आप समझ रहे हो। जब जाड़ों के दिनों में बारिश हो तो कितना ठंडा होता है। और यहाँ पे जो होटल के रेट्स है वो जैसे क्या बोलते हैं, एयरप्लेन छूता है ना आसमान, वैसे ही आसमान छू रहे हैं भाई, सीधी बात है। मतलब ये समझ लो दो पर्सन का चार हज़ार से कम कहीं रेट नहीं है। तो अभी हम फिलहाल होटल ढूंढ रहे हैं, बारिश हो रही है कंटिन्यू। एम ऐसा है जल्दी से होटल ढूंढा जाए, क्योंकि जो हमारे पास लैपटॉप वगैरह के बैग हैं वो गीले ना हो जाए। एंड हमें जो कपड़े पहन के जाने हैं वो भी गीले ना हो जाए, ऐसा वाला सीन है। तो जल्दी से होटल ढूंढते हैं, आप लोगों से मुलाकात करते हैं हम सीधे जब हम ट्रैवल करेंगे अंजी की तरफ वहीं पे। चलो।
तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं अभी हम हैं एक होटल में जिसका नाम है होटल सूर्य पैलेस, जो कि है कटरा में। और रूम बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका जो टैरिफ है वो भी हमें ठीक ठाक एक रेट में पड़ गया। तो अभी क्या सीन है कि फ़्रेश होने के बाद ब्रेकफास्ट वगैरह करते हैं और जल्दी से अब निकलते हैं। मेरे ख्याल से टाइम होने वाला है जो अंजी ब्रिज की तरफ हमें जाना है वहाँ जाने का। तो आपको मिलते हैं अब हम सीधे थोड़ी देर में, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा है। गोप्रो का चार्ज बहुत जल्दी ख़त्म होता है, मैंने देखा है ठंड में। तो अभी मैं इसका चार्ज बचाता हूँ और आप लोगों को मिलता हूँ थोड़ी देर में, मिलते हैं। तो कटरा पहुँचने के बाद हम लोग सीधे निकल पड़े अपनी डेस्टिनेशन की ओर, जो कि था अंजी ब्रिज से थोड़ा पहले वाला सेक्शन ब्रिज का, वहाँ के लिए। एक्चुअल में हमें तो लगा था कि बारिश रुक जाएगी, पर थोड़ी देर में बारिश के साथ साथ ओले भी पड़ने लग गए थे। और फिर तो हम एक पल के लिए हिम्मत हार चुके थे कि यार ये वेदर ठीक होगा या नहीं होगा।
तो ये वाला जो एरिया देख रहे हैं आप लोग, ये बेसिकली इसको कहा जाता है फोर्टी टू करके एरिया का नाम है ये वाला, जहाँ पे railway का क्या बोलते हैं टनल से क्या बोलते हैं पूरा सेक्शन जोड़ा है ब्रिज के माध्यम से। और अभी हम इसी का शूट करना है। आपको हमारे एग्जैक्ट पीछे इधर के डायरेक्शन में एक दिख रही होगी एस्केप टनल। तो इसका यूज़ तब होता है जब इसमें जो मेन टनल है उधर की साइड उसमें कोई इमरजेंसी हो, तो ये वाली जो टनल है एस्केप टनल, इसका यूज़ होता है। आपको मेन टनल भी दिखाता हूँ मैं एक बार। तो अभी मैं जिस टनल के सामने खड़ा हूँ ये है इसकी मेन टनल, बहुत ही ज़्यादा वाइड है, आप लोग देख रहे हो। अगर मैं इसके सामने खड़ा हूँ और गोप्रो को फेस करूँ तो ये देखो टनल का साइज़ बहुत ही ज़्यादा वाइड है। और इसके अंदर अभी पानी, ये गर्म पानी जैसा लग रहा है, इसके अंदर जो पानी बह रहा है मुझे ऐसा कि फील आ रहा है ये गर्म जैसा है। ओ दूर से ऐसा लग रहा है कि गर्म है, इसमें से स्मेल ऐसी आ रही है, हालांकि पानी जो है गुनगुना टाइप का है थोड़ा। तो ये टनल काफ़ी अंदर तक है और हम इसी एरिया का बेसिकली शूट करने आए थे, तो मैंने सोचा आप लोगों को थोड़ा बता दिया जाए। और अभी हम जा रहे हैं नीचे की तरफ, काफ़ी बिजी जैसा सीन चल रहा है, तो शूट करते रहेंगे बीच बीच में थोड़ा बहुत जो इन्फॉर्मेशन आपको हम दे पाते हैं। फिलहाल तो चलते हैं नीचे की तरफ। जो आप पानी देख रहे हैं पूरा ये अंदर पहाड़ों के नीचे जो टनल बनी हुई है उससे आ रहा है, जितना आपको पानी दिखाई दे रहा है सामने की तरफ। और अभी अभी मैं आपको दिखाता हूँ एस्केप टनल जो कि मेरे एग्जैक्ट सामने है। तो ये जब इमरजेंसी होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया जो हमारे बगल में ये मेन टनल है, जब इसमें कोई इमरजेंसी होती है तो ये वाली टनल यूज़ की जाती है, एस्केप टनल। ये आपको दिखाते हैं, ये देखो। तो ये जो है ये है एस्केप टनल, यहाँ से भी कंटिन्यूस पानी आ रहा है। वहाँ जब कोई इमरजेंसी होती है तो ये वाली टनल का यूज़ किया जाता है। तो अभी हमारा है चलने का समय, आप लोगों को मिलते हैं, ब्लॉग कंटिन्यू रखते हैं। ये देख रहे हो आप कितना पानी अंदर से पूरा पानी, ये सारा पानी आ रहा है, वो वहाँ तक जा रहा है। तो अभी जिस कैमरे से हम जिस कैमरे से कह रहा हूँ जिस ड्रोन से हम शूट कर रहे हैं वो है हमारा D J I Mavic three, आपको दिखाता हूँ।
ये वाला जो आप ड्रोन देख रहे हो ये हम यहाँ ऑपरेट कर रहे हैं। ये है इसका रिमोट कंट्रोलर, जिसके साथ बैटरी भी, बैटरी कह रहा हूँ, जिसके साथ स्क्रीन भी कनेक्टेड है। ऑलरेडी मोबाइल लगाने की ज़रूरत नहीं है। और नमिता वहाँ पे खड़े हैं, वो सामने बात करते हुए, पता नहीं आप लोगों को दिखाई दे रहे नहीं दे रहे। मौसम धीरे धीरे खुल रहा है। अभी वहाँ पे हमें सूरज दिखाई दिया था जो कि फिर से बादलों के पीछे ढक चुका है। ऐसी ब्लॉग कंटिन्यू चलता रहेगा, आप लोगों से मिलते रहेंगे हम।
तो उस दिन का टास्क हमने कंप्लीट किया और आप लोग वीडियो में देख रहे होगे कि वेदर किस तरीके से ब्लैक हो रखा है, काले काले बादल आ गए थे और बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि उस दिन का टास्क हमने टाइम पे अचीव कर लिया था।
गुड मॉर्निंग, आज है चौदह जनवरी सैटरडे और अभी हम निकलने वाले हैं अपनी अगली लोकेशन पे। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। आपको पता नहीं गोप्रो में इतना अंदाज़ा आ रहा है या नहीं आ रहा है, पर ऊपर का जो सेक्शन है वहाँ पे वैष्णो देवी माता का मंदिर है और वहाँ पे पड़ रखी है बर्फ़। तो देखते हैं मौसम अगर क्लियर हो जाता है तो आपको बाद में इसका नज़ारा दिखाते हैं। फिलहाल चलते हैं क्योंकि हमें टाइम से अभी निकलना है लोकेशन के लिए, जो कि है आठ बजे की टाइमिंग, सुबह के आठ बजे रखे हैं। मिलते हैं आप लोगों से थोड़ा जल्दी में अभी।
तो अगले दिन गाड़ी में बैठ के जो वैष्णो देवी के टॉप पे पहाड़ों पे बर्फ़ जमी थी उसको देखते हुए हम निकल पड़े अपनी अगली डेस्टिनेशन की तरफ, जो कि थी chenab Bridge. तो एक रास्ता ऐसा था जहाँ से हमें टनल से होते हुए गुजरना था। तो जैसे ही हम टनल से बाहर निकले हमने विटनेस किया बर्फ़ के पहाड़। एक्चुअली chenab Bridge के जो पीछे के सेक्शन पे पहाड़ थे ना, वहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ हो रखी थी।
तो अभी हम पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे, जो क्या बोलते हैं साइट है जहाँ पे हमें शूट करना है। और आप लोगों ने लास्ट टाइम जो नज़ारा देखा था उसमें मैं था chenab Bridge पे लास्ट अगस्त में। बहुत ज़्यादा गर्मी थी और आज थोड़ा ठंड है, थोड़ा क्या अभी तो थोड़ा धूप आ रखी है। अगर आप लोग ऊपर देखें तो बढ़िया धूप चमक रही है, सनलाइट आ रही है और एग्जैक्ट हमारे पीछे पहाड़ों पर पड़ी है बर्फ़। आप लोगों को दिखाई दे रही है वो बर्फ़। जैसे ही हम जो मेन रोड है जो जहाँ से ये chenab Bridge के लिए रास्ता करता है, जैसे ही हमने टनल से एग्जिट किया हमें नज़ारा दिखा ये प्यारे प्यारे पहाड़ों का, जो एग्जैक्ट आप लोग मेरे पीछे देख रहे हैं। तो इसकी वजह से थोड़ा ठंडा है क्योंकि धीरे धीरे जब बर्फ़ पिघलती है ना तो धीरे धीरे मॉइस्चर और ठंडा बढ़ता जाता है। तो ऐसा कुछ सीन है। तो अभी एक काम करते हैं, शूट कंप्लीट करते हैं। नीचे देखो कीचड़, नीचे दिखाता हूँ कीचड़ कीचड़ हो रहा है। ये देखो नीचे देख रहे हो, ये कीचड़ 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 कीचड़।
चलो, तो ये जो आप हमारे सामने देख रहे हैं, ये यहाँ से पूरा कनेक्ट होगा ये ब्रिज का सेक्शन सीधे चेनाब की तरफ जो मेन ब्रिज है। और वो पीछे बर्फ़ ही बर्फ़ है भाई साहब, बहुत ज़्यादा बर्फ़। और मे भी हमें मौका मिले सामने की तरफ जो एक टनल दिखाई दे रही है आपको, वो उधर की तरफ, तो मे भी हमें मौका मिले उस टनल में जाने का, मज़ा आ जाएगा अगर टनल में गए तो। देखते हैं क्या होता है। तो अभी हमारा शूट कंटिन्यू चल रहा है। अभी हमने जो ड्रोन को है उसको हाइपर लैप्स वाले मोड पर डाला है। ड्रोन हमारा उधर की तरफ है और बढ़िया अभी शॉट चल रहे हैं। धूप आ रखी है हल्की हल्की, अभी हवा भी चलने लगी, थोड़ा ठंडा हो गया है। एंड what else, और आपको क्या बताया जाए। देखो जब आप कंस्ट्रक्शन साइट में हो तो इस टाइप का ही व्लॉग बनता है, ऐसा कुछ खास यहाँ इंटरेस्टिंग ऐसा नहीं है। जो इंजीनियर्स है मैं भी उन लोगों के लिए एक पल के लिए हूँ, पर आप लोगों को मेरा मेन एम ये है इस व्लॉग के थ्रू कि आपको जम्मू के नज़ारे दिखाए जाएँ। आजकल कैसा हो रखा है ठंड में, जैसे हमारे उत्तराखंड वाले एरिया में बढ़िया धूप आ रही है पहाड़ों में, धूप तो यहाँ पे भी है पर पीछे बर्फ़ पड़ी है। तो भी ऐसा कुछ हमारा सीन चल रहा है, व्लॉगिंग भी चल रही है, काम भी चल रहा है और पीछे नज़ारा भी चल रहा है हमारे साथ ही साथ। तो देखो ऐसा है क्योंकि ये कंस्ट्रक्शन साइट है, यहाँ पे व्लॉग के लिए ऐसा कुछ कंटेंट है नहीं अपने पास, पर मैंने सोचा आप लोगों को एक छोटा सा व्लॉग दिखा दिया जाए। तो आज का जो हमारा टास्क है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। रुक के थोड़ी फ़ोटोग्राफ्स ली जा रही हैं। तो आपको मैं चेनाब जो ब्रिज है उसका नज़ारा एक बार और दिखा देता हूँ। उसके एग्जैक्ट पीछे जो पहाड़ हैं, एग्जैक्ट पीछे नहीं सॉरी, उसके एग्जैक्ट पीछे के पीछे के जो पहाड़ हैं वहाँ पर स्नोफॉल हो रखा है। और मेरे ख्याल से दो तीन दिन में ये स्नो पिघल जाएगी अगर कंटिन्यूस बर्फ़ नहीं पड़ती है। आपको दिखाता हूँ एक बार। तो ये रहा वो chenab Bridge जहाँ हम आए थे लास्ट टाइम अगस्त में शूट करने, और वो रहे बर्फ़ से ढके पहाड़।
तो उम्मीद है आप लोगों को जो ये व्लॉग था अच्छा लगा होगा। अगर व्लॉग अच्छा लगा तो शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर अभी तक किसी कारण से नहीं कर पाए हैं। और जो अगला व्लॉग होने वाला है वो वैष्णो देवी टेम्पल, वैष्णो देवी मंदिर का होने वाला है, जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और उम्मीद है आप लोगों को भी अगला व्लॉग अच्छा लगेगा। एंड मिलते हैं अगले व्लॉग में। Thank you so much, bye.